अलावरीवन नमस्कार दोस्तों स्वाहते आप सभी के एक बार फिर से आशीश घौतम के साथ अटेर 247 हमारी YouTube प्लेटफॉर्म पे और आज हम लोग डिसकस करने जा रहे हैं FIFA पर बेस्ट जितने भी important MCQs बन तकते हैं उन सभी को के यह session काफी दिन से pending चल रहा था पर फाइनली आज हम लोग इसको cover करेंगे और जितने भी important MCQs बन सकते हैं विटा FIFA 2022 और इवन काफी कुछ मैंने add किया है आपको realize हो जाएगा कि आप लोगों ने अगर वो session मेरा FIFA का skip भी कर दिया है तब भी कोई दिक्कत नहीं है यहां से आपकी सारी चीज़े कवर रहेंगे बट एक गुजारिश है कि प्लीज इस वीडियो को आखरी तक देखना एक है सवाल निश्चित आपको exam में देखने को यहां से मिलेंगे बस इतनी गुजारिश है इस वीडियो को आखरी तक देखना और इस पॉसिबल अगर आप लोग इसे शेयर कर सकते हैं जहां पर भी जिस भी टेलेग्राम गुरूप में आप लोग जोड़े हुए होए है एक बार फटापट फटापट बिटा शेयर करना स्टार्ट जिसमें कि हम लोग आज FIFA related इवे मेरा तो परपस यह है कि बिटा एक भी कोशन यहां से बाहर नहीं जाना चाहिए हम लोग जब भी एकजाम देने जाए निश्चत यहां से हम लोग के सारे कोशन उठने चाहिए FIFA related ओके तो गुड आफटर नून गुड आफटर नून एक बास समझना जितने भी मेरे भाई मित्र दोस्त है जो बैंक महापैक में एडमीशन नहीं लिए जिन जो बैंक और इंशुरेंस की तयारी करना चाहते हैं बिलकुल सूने से बैंक महापैक में जाए जो बैंक इंशुरेंस के साथ साथ रेगुलिटरी बॉड़ी की तयार प्लस के साथ जाए और दौनों में यहाँ पर बजाए 6 मंद वैलिटी के 12 मंद वैलिटी के आज आपको टू टाइम सी या निकि बारे महीने और 24 महीने वैलिटी मिल रही है उतने प्राइज में बैंक महापैक लेने के लिए किसी भी महापैक को लेने के लिए अड़े 24-7 हमारे यूटीब चैल पर आपको जाना है मनलब अप्लिकेशन पर जाना अड़े 24-7 अप्लिकेशन पर बैंक महापैक प्लस या बैंक महापैक सेलेक करना है Y168 code याद रखना, आपके भाई का code है Y168, application पर आपको 78% discount मिलेगा, clear? चाहे 6 month का bank maha pack ले सकते, 12 month का बड़ी है 6 month की बजाए आज आपको 12 month के साथ मिलेगा bank insurance के लिए bank maha pack है okay, bank और insurance के लिए और bank insurance के साथ-साथ regulatory body की अगर आप तयारी कर रहे है regulatory body exam की RBI, grade B, NABAD, C, B, SID, B then फिर bank maha pack plus है अब आप चाहते हो कि bank maha pack के साथ आपको printed book मिल जाए printed book, तो उसके लिए bank maha pack with book kit है English book kit, Hindi book kit, 5 book का set मिलता है ऐसी bank maha pack plus भी book kit के साथ है इसमें 8 book का set आपको मिलेगा printed का तो अब आपको जो सही लगता है कि नहीं, मुझे printer book चाहिए तो bank maha pack plus book kit और bank maha pack सिर्फ चाहिए book kit नहीं चाहिए तो फिर बेटा bank maha pack कर दीजे इसी तरीके से bank और SSE के तयारी करने है तो फिर adda का maha pack बनता है code सबी में common है Y168 लेके, ये warrior pro batch आज live classes पे भी double value है warrior pro batch भी आज आपको 12 month की बजाए 24 month value के साथ मिल रहा by using this code Y168 बाई code याद रखना Y168, bank maha pack में admission लो है किसी भी class में हमेशा मैं available रहूँगा आप लोगों के लिए आज मैंने एक और चीज़ यहाँ पर initiative लिया है which footballer created a record as a professional footballer with the most appearance in FIFA World Cup तो ये जो FIFA World Cup रहा है FIFA विशु कप में सबसे अधिक उपस्तिती के साथ पेशेवर football खिलाडी के रूप में record किसने बनाया है किसने बनाया है बहुत बढ़िया राइड आंसर बंदा यहाँ पर Lionel Messi ने Lionel Messi ने ये जो Lionel Messi है Argentira के है और ये इनके नामे एक record बन चुका है professional football player है जिन्होंने most appearance सबसे अधा FIFA World Cup में ये दिखे है Messi 26 matches में देखे है FIFA के Men's World Cup में 1930 के बाद से Miroslav Claus ये 24 matches में देखे है एक list दिखाता है उससे समझ मैंगा बहतर तरीके से ये देखे Lionel Messi पहले नमबर पे कितने के साथ 26 matches के साथ Lothar Lothar 25 के साथ दूसरे नमबर पे तीसरे पे Miroslav Claus ये 3rd place पे 24 के साथ 4th पे कोन है Paolo Maldini 4th place पे और 5th पे Cristiano Ronaldo अब ये जो मैं highlight कर रखे है 26 और 22 Cristiano Ronaldo और Lionel Messi ये वो player जो active player है तो अभी भी football खेल रहे है तो इसको जरूर याद रखना important है ये हमारा Lionel Messi पहले नमबर पे दूसरे पे Lothar Mathos Miroslav Claus तीसरे पे Paolo Maldini चौते पे Cristiano Ronaldo ये 5 पे नमबर पे clear by next Killian Killian Mbappé Mbappé won Golden Boot Award Qatar World Cup 2022 में 8 गोल के साथ जो सबसे आदर गोल करता है उसको Golden Boot Award दिया जाता है तो Golden Boot Award किसको दिया गए इस वर्ष 2022 के FIFA World Cup में Qatar World Cup में काईलीन Mbappé को अब सवाल येगी He is from which country ये भाई किसे देश से है यार हर कोई जानता है He is from France ये किसे देश से है France clear next He is also just the fifth World Cup में स्कोर करने वाले दूसरे खिलाड़ी है और Back-to-Back Final स्कोर करने वाले दूसरे खिलाड़ी है दोना 18 का World Cup 22 का World Cup तो Back-to-Back Final में स्कोर करने वाले दूसरे खिलाड़ी और Wishy Cup Final में स्कोर करने वाले ये सिर्फ पाँचवे खिलाड़ी है क्लियर है भाई हो, डन चलिए आगे बढ़ते हैं देखेगा next, अगला सवाल एक बाद session को share कर दो भाई Argentina ने France को हरा दिया है Argentina ने France को हरा कर Argentina ने France को हरा कर 2020 का जो FIFA World Cup है वो अपने नाम किया था Argentina defeated France Argentina ने France को हराया 4-2 से penalty में, भाई, 3-3 से score बरावर रहा था, फिर penalty हुआ, फिर penalty में यहाँ पर 4-2 से Argentina जीत गया Argentina ने France को हरा दिया था, 3-3 के draw के बाद, यह जो final हुआ था वो Lucille Stadium में हुआ था, कतर के दोहा में Lucille Stadium में Argentina ने यह जो World Cup title जीता है यह उसका किस number का title रहा था Argentina का यह जो World Cup title रहा था तीसरी दफा जीता है, सबसे आगर World Cup किस ने जीता है, ब्राजील ने Lionel Messi, इसको twice in the final भाई, तीन गोल हुए थे, जिसमें कि दो गोल जो थे, वो Lionel Messi ने किये थे Lionel Messi ने final में दो बार score किया और shootout में भी score किया था उन्होंने, ओके यह जो World Cup हुए था कतर में हुआ था बीस डवंबर से 18 दिसंबर रहा था यह, फिर्स полов कंप था जो कि Arab World में हुआ था, Muslim World में हुआ था एके, सेकंड वाड़ कंप था जो की Entirely Asia में हुआ था, 2002 का जो tournament था, वो South Korea और Japan में हुआ था, ठेक है, South Korea और जापान में हुआ था, ये जो वर्ड कप है, सेकेंड वर्ड कप है, जो कि एंटारली एशिया में रहा था, आफ्टर 2002 टूनमेट इन साउथ कोरिया एंड जापान, क्लियर है, डन, नेक्स्ट, ये जो फीफा वर्ड कप है, होस्ट कंटरी कतर रहा, और इसमें जो डेट थी, नवंबर से 18 दिसंबर तक, कुल मिलाकर 32 टीम ने पाट्सपेट किया था, वैन्यू आट रहे थे, पाँच होस्टर सिटी, टॉप पर अर्जंटीना, तीसरी दफ़ा टाइडल जीता, फ्रांस रनर अरप, क्रो एशिया तीसरे पर, मुरको चौथे नंबर पर रहा, यह जो स्टेडियम थे, एक, दो, तीन, चार, पांच, शे, साथ, आठ, आठ स्टेडियम थे, जहां पर यह मैच के लिए गए थे, फाइनल जो रहा था, वो आपको लुसाल स्टेडियम में रहा था, कहां पर मेरे भाई, लुसाल स्टेडियम में, क्लिया, डन, आए में फ्रेशर, फर्स्ट एक्जाम स्टार्टिंग, जिये की प्रप्रेशन कैसे करें, बेटा, वॉर्यर प्रो लेजिए, सुबह साथ बजे करेंट अफे सेशन में जोड़िए, यह दो काम करिए, मैंने अभी आप लोगों के लिए एक टेलेग्राम गुरूप बनाई, यह ओफिशल गुरूप है, जिये भाई, आशीश गौतम के नाम से आपको मिल जाएगए, टेलेग्राम चैनल, इसमें अभी एक सब्सक्राइबर है, आज ही मैंने इसको क्रिएट किया है, आपको अब इस चैनल में जोइन करना है, बहुत पर फीमेल वगएराओं को इशू होता है, फीमेल्स को कियार सर हम गुरूप में जोइन करते हैं, दरूद उसे मैसेज आते हैं, तो ये बिटा चैनल ही क्रिएट किया गया है, चैनल में आप लोगों का नाम शेयर होता है, इविन किसी की अइडेंटिटी शेयर नहीं होती, तो आपको बस क्या करना है, टेलेग्राम में सर्च करना, जीए बाई आशीश गौतम, इसको जॉइन कर ले ना, कोई भी अपडेट, PDF, सारी चीज़े आपको उसमें मिलती रहेंगी, ओके, क्लिया, नेक्स्ट यार, विच्ट टीम वन ब्रॉंज मेडल, किस टीम ने, ब्रॉंज मेडल जीता है, फीफा वर्ल्ड कप 2022 में, अगे, अगेंस मुरैको, मुरैको को हराकर, मुरैको चौथे नमबर परा, मुरैको को हराकर, फीफा वर्ल्ड कप 2022 में, ब्रॉंज मेडल किस के द्वारा जीता गया, अच्छे देखो, हुआ क्या था, कि ये जो खालीफा इंटरनेशन स्टेडिया में, इसमें तीसरे पाइदान के लिए मैच हुआ था, थार्ड प्लेस के लिए, और मुरैको को हराकर, फीफा वर्ल्ड कप 2022 में, तो एक से किसने ब्रॉंज मेडल जीता है, तो ये ब्रॉंज मेडल अभी मैंने बताया था, ये जीता गया क्रोएशिया के दौआरा, क्रोएशिया ने ये जीता था, क्रोएशिया के दौआरा ये फीफा वर्ल्ड कप 2022 में, ब्रॉंज मेडल जीता गया, next, मुरैको बिकम फर्स्ट आफ्रिकन टीम टूरीच वर्ड कप सेमी फाइनल, World Cup semi-final में पहुचने वाली पहली African team मुरैको थी ये second time हुआ था जब Croatia तीसरे नंबर पे रहा है मलब Croatia दूसरी दफा है ये तीसरे नंबर पे रहा है First World Cup में 1998 की बात हुरी है उसमें ये तीसरे नंबर पे रहा था दूसरी बारे जब Croatia ने तीसरे इस्थान हासिल किया क्योंकि ये team ने 1998 में एक सुतनतर रास्ट के रूप में अपने पहले विशुकप में उपलब्दी हासिल की थी अब 22 का World Cup है जब ये तीसरे नंबर पे रहा है Clear by? Next 2026 का जो FIFA World Cup है 2026 जो FIFA World Cup है वो तीन North American Countries में होगा Canada, Mexico, United State Canada, Mexico, United State Fine ये है It Will Be Which Edition ये कौन सा संस्क्रण होगा देखे ये बटा बताईए United State It Will Be Which Edition ये कौन सा संस्क्रण होगा तो ये हमारा होगा 23rd edition 23rd, इस साल का 22वा संस्क्रण तो next जो होगा 226 का edition वो कौन सा है 23वा संस्क्रण, okay Cristiano Ronaldo First male player है जिन्होंने की 5 different World Cup में स्कूर किया है अभी किसी male player ने 5 different World Cup में स्कूर नहीं किया तो 5 different World Cup में स्कूर करने वाले First male player को ने Cristiano Ronaldo He is from which country, यार हर कोई जानता है भाई गाह से है, भाई पुर्तगाल से अब जड़ा देखना है, इस content को समझना Next level पर content दे रहा हो, समझना बिटा Cristiano Ronaldo ने इतिहास रच दिया है First male player ने जिन्होंने की 5 World Cup में स्कूर किया है Okay, पुर्तगाल का जो opening match रहा था कतर में अगेंस घाना उस दोरान इन्होंने स्कूर किया था Lionel Messi, या फिर Miros left close Uwe Seeler, Pele ये वो हैं जिन्होंने 4 डिफरेंट FIFA World Cup edition में स्कूर किया था लेकिन 5 World Cup खेलने वाले जिन्होंने 5 World Cup में स्कूर किया है खेलने वाले नहीं 5 World Cup खेले और स्कूर किया वो Cristiano Ronaldo है, ओके Brazil की forward Marta ये 1st player जिन्होंने की 5 World Cup में स्कूर किया था देखें, ये 1st player जिन्होंने किया था एंड कैनेडा की Christine Sinclair joined her in that allied club in the same year और उसी साल जिन्होंने भी इस club को join कर लिया था 1st World Cup, मतलब 1st player जिन्होंने स्कूर किया था 5 World Cup में ओके, ये Brazil की forward मारता है अब female की बात नहीं हो रही अगर मैंने बोलू male player की बात करें तो male में Christiano Ronaldo है और female में देखें, 1st जिन्होंने की 5 World Cup में स्कूर किया था वो Brazil की मारता, ओके Brazil की मारता, clear भाई, Brazil की मारता next year, half full for FCI अरे, बिल्कुल क्यों नहीं Giani Infantino is the president of FIFA Giani Infantino, FIFA के president है which was founded in 21st में 1904, okay 21 माई 1904 को 1904 को इस्थापित FIFA के 1904 को इस्थापित FIFA उसकी अद्धिक्ष ग्यानी Infantino है Giani Infantino, FIFA का मुख्याले कहां पर है? FIFA का headquarter कहां पर है? FIFA का headquarter जोरेक स्विटलेन है FIFA का headquarter है clear? FIFA tournament first took place in 1930 1930 में FIFA का FIFA आयोजित किया गया था हर 4 साल में इसको आयोजित किया जाता है World Cup पहली दफा Argentina को हरा कर किसने जीता था? Okay, पहली दफा World Cup Argentina को हरा कर किसके द्वारा जीता गया था मेरे भाई? किसने? Argentina को हरा कर पहली दफा FIFA World Cup जीता था? बहुत बढ़िया Right answer बने गया यहाँ पर Orogway, okay? सबसे पहले जो World Cup जीता गया था Orogway के द्वारा जीता गया था Orogway है इसने 1930 में World Cup जीता था पहली दफा ठीक है? First World Cup जो हुआ था वो Orogway ने जीता था तो वो ब्राजील है 1994 में ब्राजील ने World Cup जीता 1970 में जीता 1962 में जीता 1958 में जीता अभी रिसेंटली 2002 में जीता था Okay, 2002 में तो 1, 2, 3, 4, 5 यह 5 टाइम से जब ब्राजील के द्वारा World Cup जीता गया इसके बाद अगर हम लोग बात करते हैं यहाँ पर अर्जंटीना भी है अर्जंटीना थीसवा तीन बार अर्जंटीना ने World Cup जीता है 2022 में अर्जंटीना ने World Cup जीता था 1986 में इसने World Cup जीता था और इससे पहले इनोंने World Cup 1978 में जीता था 1978 में पर उसके बाद 1986 में और अब यहाँ पर 22 में अर्जंटीना के द्वारा World Cup पे जीता गया है clear भाई हो? done? समझ में आगया, मज़ा आगया, next year 26 का जो FIFA World Cup है यह 23rd FIFA World Cup है यह जो tournament है यह will be first to include okay, okay, okay 26 का जो FIFA Wish Cup है वो 23 वा FIFA Wish Cup होगा यह tournament 32 से बढ़ा कर कितने टीमों को शामिल करने वाला पहला tournament होगा 32 से बढ़ा कर कितनी टीमों को शामिल करने वाला पहला tournament होगा बताए मेरे भाई 32 से बढ़ा कर कितनी टीमों को अब इसमें मतलब जो 22-23 का वल्ड़का भूगा उसमें कितनी total team होगी कहने का मतलब यहाँ पर यह है बहुत बढ़िया सबी एक्जाम के लिए इंपोर्टन है सबी एक्जाम के लिए यहाँ पर आंसर बनता 48th ओके आंसर क्या बनेगा मेरे भाई 48th आंसर बनेगा इंच्स देखना यह रागला इट विल बी फ़स्ट वर्ड कप सिंस 2002 2002 के बाद से यह पहला वर्ड कप होगा जिसको कि एक से जादा देश होस्ट कर रहे है तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि दो के बाद से यह पहला विश्ट कप होगा जिसकी मेजबानी एक से अधिक देश करेंगे 1970-1986 के टूनामेंट की अपनी पिछली मेजबानी के साथ मैक्सिको तीन बार पुर्षों के विश्चुकप की मेजबानी यह सह मेजबानी करने वाला पहला देश बन जाएगा और इवन यूराइडिट स्टेट जोई उसने वर्ड कप को 1994 में होस्ट किया था इडिभी ग्रेडा फर्स्टाइम ओस्ट करने जा रहा है और में टूनामेंट को यह इंपॉर्टन है यार इन इंपॉर्टन मारे एक एक स्टेट्मेंट इंपॉर्टन है यह सोची है तो आपको 25 कोशन पढ़ा रहा हूँ तो इससे आराम से अच्छे खाल से कोशन बन जाएंगे यह खुद में के कोशन यहाँ पर छप जाएगा next ट्यार who won 222 FIFA Fair Play Trophy for being the team with the best disciplinary record at the tournament tournament में service list anusashatmak record वाली team होने के लिए 222 FIFA Fair Play Trophy किसने जीती simple शब्दों में FIFA Fair Play Trophy किसके द्वारा जीती गई है FIFA Fair Play Trophy किसके द्वारा जीती गई यहाँ पर आंसर बढ़ेगा बढ़ेगा एक लेंड ने FIFA Fair Play Trophy जीती थी ओके एक लेंड ने FIFA Fair Play Trophy जीती थी इसके साथ देखेगा golden ball Lionel Messi golden boot golden club martin एस okay martin एस अर्जंटीना के FIFA Young Player Award फर्नांडेज FIFA Fair Play Trophy तो Lionel Messi एक नो ने दूसरी दफ़ा golden ball अवार्ड जीता था अर्जंटीना के martin एस इनको golden glove अवार्ड दिया गया था मवापे इनको golden boot अवार्ड दिया गया था जबकि फर्दिनार्स जो है इनको best young player का अवार्ड मिला था best young player का next next FIFA World Cup 2022 okay FIFA World Cup 2022 final has a total prize pool of 72 million US dollar the winner received the highest prize in the competition सवाल यह है कि जो runner-up है उसको तो 30 million US dollar मिला 30 million US dollar अब जो यह हाँ पर champion उसको कितना prize मिला था okay तो यह तो बिड़ा 42 million US dollar यहाँ पर champion को दिया गया है तो जो winner था यानि कि अर्जेंटीना उसको 42 million US dollar मिला था जबकि यह runner-up था उसको 30 million US dollar prize मनी दी गई थी तो champion ठेकर runner-up जो रहे थे third place पे जो रहे थे उनकी यह top 3 जरूर याद रखना यह top 3 जरूर याद रखना clear है next पिड़ा यह जो FIFA है इसने 2022 का जो World Cup goal है वल्ड कप goal है, tournament prize अच्छा, दियर बाइस का World Cup goal of the tournament prize गया रिचर्ड यह, रिचर्ड ले सन को तो रिचर्ड सन को, रिचर्ड सन को दियर बाइस FIFA विशकप goal of the tournament पुरुसकार से सम्मानित किया गया वह है किसे देचिसे हैं? रिचर्ड लिसन नहीं है, रिचर्ड लिसन को 2022 का World Cup goal of the tournament prize दिया गया है सबसे बहतरीन goal जो किया था, वो इनके द्वारा किया गया था यह भाई ब्राजील से है, क्या शांदर हवा में उड़के इनों ने goal किया था और इसके लिए इनको यहाँ पर यह goal of the tournament का award दिया गया था भाई अपना ब्राजील से, कहां से ब्राजील से, next यार 172 total goal score हुए थे 64 matches में देखें, per match कितना यहाँ पर goal रहा था, even यह सोचो, यह record है अभी तक किसी भी World Cup में इतने goal नहीं हुए था, अभी तक हाईएस जो World Cup goal थे वो 171 थे, कितने बड़ा 171, अभी इस साल हाईएस World Cup goal हुए कितने World Cup goal हुए, 172 goal हुए, okay, clear है, और average रहा था पर match का 2.69, 2.69, next यार, tournament 64 matches थे, goal score हुए 172, 2.69 per match, okay, next, what is the mascot of 2022 FIFA World Cup which is an Arabic world meaning, world meaning super skilled player, तो 22 के FIFA वेश्यकप का शुभंकर क्या है, जो कि एक अरभी शब्द है, जिसका अर्थ है अत्ती कुशल खिलाडी, अत्ती कुशल खिलाडी, तो यह रहा था आपका live, okay, live 22 के FIFA, जो World Cup रहा है, उसका mascot रहा था, mascot, what is the name of official match ball of 2022 FIFA World Cup, 2022 FIFA वेश्यकप की आदिकारिक match ball का नाम क्या है, तो आदिकारिक match ball का नाम है, बिटा, Adidas अल रहेला, Adidas ने तयार किया, इसका नाम है, अल रहेला, इससे पहले भी official match ball रही है, यह चारों मैंने लिख रखी है, यही चार थी, अब यहाँ पर यह Adidas की है, अल रहेला, okay, अल रहेला, okay, इना Arabic, अल रहेला का मतलब होता है, the journey, क्या होता है, बिटा, the journey, लेकिन final match जो रहा था, final और semi-final match, उसमें जो ball use की गई थी, वो थी Al-Hilm, okay, उसका नाम था Al-Hilm, जो final match में, semi-final match में ball use की गई थी, उसका नाम क्या था Al-Hilm, okay, which country has won most number of FIFA World Cup, किस देश ने सबसे जादा FIFA World Cup जीते हैं, अभी मैंने पढ़ाया था, ब्राजील ने, सबसे जादा बार में, दूसरे नंबर पे रहा है, चार World Cup के साथ, okay, next, Bollywood actor Dipeka Padukon, इनों ने क्या किया था, कि जो FIFA World Cup 222 की ट्रॉफी है, उसको अन्वील किया था, इसको इनों ने इकर Cacillus के साथ अन्वील किया था, former soccer खिलाडी, former football खिलाडी, इकर Cacillus, इनके साथ मिलकर FIFA World Cup 222 की ट्रॉफी, अन्वील किसके द्वारा की गई थी, Dipeka Padukon के द्वारा, अब ये जो एकर Cacillus है, ये किस country से है, ये किस देश से है, तो ये Spain से है, किस देश से, मेरे भाई, Spain से, clear, Spain से, Spain से, ये Spain से, ये Spain से, ये भाई साथ जो इस पें से है, ये Lewis Witton की ब्रेंडम में जा रहे, इस FIFA ट्रॉफी का केस Lewis Witton ने बनाया था, और ये बतौर ब्रेंडम में से यहाँ पर अन्वील करने आई थी, इस से पहले 1966 में लगाई गई थी, और वो 1966 में किस के दौर लगाई गई थी, जौफ हस्ट के दौरा है ट्रिक लगाई गई थी, सवाल ये कि ये भाई, जौफ हस्ट जो है, जिनका रिकॉर्ड यहाँ पर, जिन मलब, इनके बाद अब यहाँ पर, कैलिन मवापे, फ्रांस की जौन ने की है ट्रिक लगाई थी, वर्ल्ड कप में, फाइनल में बिटा त सवाल ही इए, जौफ हस्ट जो है, ये किस Hispanka से है, ठीक है, जौफ हस्ट किस देश इससे है, तो ये आपके इगलेंड से थे, किसी थे इगलेंड से, clear बाईयो, इगलेंड से थे,ston, नेक्स ट्यार, तो ये कुछ नके नाम record देख दो, मैसी के नम, मैसी सब स्प्लेयर है, ज France lost the final of World Cup for the second time, ओके और ये दोना World Cup इनोना जो भी हा रहे हैं, वो पैनल्टी से ही हा रहे थे, लेके 2006 में, वर्सिस इटली 2022 में, अर्जन्टीना, अर्जन्टीना पहला South American nation ने जिसने की World Cup जीता है, ब्राजिल के बाद, ब्राजिल ने 2002 में जीता था, और मैसी is also the first to score in group stage, group stage में भी मैसी ने score किया, round 16 में भी किया, quarter final में भी किया, semi final में भी किया, एक single edition में सभी में, यहाँ पर goal करने वाले ये मैसी first हैं, मैसी पहले नमबर पर, clear भाई हो, done, next year, which country was rewarded by FIFA, with hosting right for the next Club World Cup in February 2023, मतलब February 2023 में, next year 2023 में, Club World Cup की मेजबानी, किसके द्वारा की जाए, किस देश को यहाँ पर चुना गया है, Club World Cup को host करने के लिए, ठेंक यू सो मच, मज़ा आगे बटा content देखके है, आना चाहिए, ठेंक है, क्योंकि बटा यही next level content है, जो मैं आपको provide करना चाहता हूँ, right answer यहाँ पर क्या बनेगा, मुरैको, ओके, तो मुरैको है जिसको फरवरी 2023 में, अगले Club विशुकाप के लिए, मेजबानी के अधिकार दिये गए, मेजबानी के अधिकार दिये गए, ठेंक हैं, next year, who beat Columbia, Columbia को एक जीरो से हरा कर, 2022 का Under 17 Women World Cup टाइटल किसने जीता, देखो इसी वर्शु दियर बाइस में Under 17 Women World Cup भी हुआ था, अब Columbia को हरा कर Under 17 Women World Cup किस के लिए जीता गया था, इंडिया ने वोस्ट किया था, फाइनल मेच डिवाई पाइटल स्टेडियम में रहत नभी मुंबई में, और ये जीता था, Spain ने, किसने जीता था, Spain के द्वारे ये World Cup भी जीता गया था, clear is Spain के द्वारा, next year, what is the official mascot of 2023 FIFA Women World Cup, okay, 2023 का जो FIFA World Cup है, वो औस्ट्रेलिया और New Zealand host करेगा, और ये जो World Cup है, 2023 का Women World Cup, इसका host country तो clear हो गया, इसका mascot क्या है, इसका mascot क्या है, इसका mascot है, Tazuni, okay, Tazuni इसका mascot है, Tazuni, next year, जहां से सुनेगा, Stephanie Frappart, okay, Stephanie Frappart, Frappart, first women है in the history, to officiate men's World Cup match, to men's World Cup match, officiate करने वाली, first women, ये है, Stephanie Frappart, okay, ये जो match रहा था, ये match था, World Cup match, Germany और Costa Rica के बीच में, 2022 के FIFA World Cup में, 2022 का FIFA World Cup, उसमें, Germany और Costa Rica के बीच में, जो match officiate किया था, वो एक महिला के दुवारा किया गे था, उनका नाम था, Stephanie Frappart, okay, और सवाल यहां पर ये, कि she is from which country, ये किस country से है, ये किस से देश से है, तो बिड़ा ये France से है, ओके, ये जिस से देश से है, वो France है, Women Referee have been selected to officiate FIFA Men's World Cup, for the first time in the history, पहली दफ़ा, जो FIFA Men's World Cup है, उसे officiate करने के लिए, महिलाओं को चुना गया था, Women Referee को, उसमें एक का नाम था, Yamashita, Yamashita, दूसरे का नाम था, Salima, तीसरे का नाम था, Stephanie, तो Salima, Stephanie, Yamashita, Salima, Stephanie, Yamashita, clear है, Salima, Stephanie, Yamashita, done मेरे भाई, clear, ये हमारे 23 सवाल मैंने कराए, दो आपको मिल जाएंगे, PDF में और, okay, fine, मैं नहीं चरा था, कि ये session और डिले हो, तो दो सवाल और थे, आप सोच सकते, जिस लेविल पर मैंने content prepare किया है, ये इसमें मैंने कहीं नहीं कि दिमाग और यूज किया, कि यार और कैसे content बना सकता हूँ, सारी चीज़े cover भी हो जाए, बच्चों को सब कुछ मिल भी जा, अलग से कुछ session देखना ना पड़े, तो इसी तरीके से मैंने बढ़ा, सारी setting कर कर के, कर कर के, यहाँ पर content बनाया, दिमाग लगा लगा के, content पसंद है, तो प्लीज चलों को subscribe करना, और एक request और है, एक जन्वरी को, एक जन्वरी 2022 पहला दिन, नए साल का, आप लोगों के लिए सुबह 7 बजे, Sunday वाले दिन रभी बार, दुनिया enjoy करेगी New Year, बढ़ मैं आपके साथ enjoy करूँगा, सुबह 7 बजे, सुबह 7 बजे मैं session ले करा रहा हूँ, तो आप लोगों से मेरी इतनी गुजारिश रहेगी, कोशिश करिएगा, कि ये जो session है, ये एक तारिक को मेरे साथ पे जरूर जुड़े, और बाकी जितने नए बच्चे, वो सुबह 7 बजे मेरे साथ current affairs session में जुड़ सकते हैं, मैं daily basis पे आप लोगों के लिए सुबह 7 बजे अपने YouTube channel अटे 24-7 पे current affairs session ले कर आता हूँ, और एक तारिक को याद रखना, ये जुलाई से लेकर दिसंबर तक के जो best 500 MCQs है, ये cover करेंगे सुबह 7 बजे, रविवार वाले दिन सुबह 7 बजे हम लोग शुरू हो जाएंगे, non-stop class चलेगी 3-4 घंटे ही है, ठीक है बाई, code भी बड़ा शांदा लेका, जितना cut-in संगर्ष होगा, जीत उतनी संदार होगी, ये संगर्ष है cut-in होने दीजे, क्योंकि हमें भी पता है, जो हमारे जीत होने वाली, वो भी बहुत शांदार होने वाली है, क्योंकि हमें मेहनत करना आता है, और आपको भी मेटा मेहनत करना आता है, साथ में मिलके मेहनत करेंगे, और निश्चित बड़ा, सफलता मिलेगी, तो तैयार है न आप सभी लोग तैयार है न यह जरूर याद रखना बाखी PDF के लिए आप एक काम कर सकते हैं PDF मैंने आपको बोला था आप इसके लिए एक काम करिएगा जो अफिशल टेलेगराम मैंने भी आप लोगों के लिए गुरूप बनाया है इसको जोईन कर लेना देखें यहाँ यह ओफिशल टेलेगराम मैंने चैनल बना दिया है इसको आपको जोईन कर लेना बिटा अरे दादा जी ए भाई आशीच गौतम आपको सर्च करना है अभी एक सब्सक्राइबर इसी में आपको PDF मिल जाएगी इसी में सारी अपडेटेट चीज़ आपको मिल जाएंगी ओके डन क्लियर है बाकिट डवल वेलिटी आ चुका है अगर आपको सर्फ बैंक और इंशुरेंस की तियारी करना चाहते है इसमें आपको सबी फैकल्टी की सबी क्लासेज मिलेंगी प्रीमेंस, डिस्क्रिप्टिव इंटर्व्यू, टैसीरी, सब कुछ बड़ अपको लगता नहीं मेरे को दुसरा बैंक महापैक प्लस के साथ जाना क्योंकि मैं बैंक इंशुरेंस के साथ साथ बैंक महापैक प्लस अब यही प्रिंटिट बुक के साथ चाहेंगे तो विद बुकिट विद बुकिट आपका आ जाएगा यह सीधा सा कॉंसेप्ट कोड है आपके भाई का वाई 168 इसको आपको यूज करना है बागी वारियर प्रो बैच है इसमें भी डवल वैलिटी है अब यह बजाए 12 मेने के 24 मेने के साथ मिल रहा है इसके लिए भी आपको पीटा सेम काम करना अगर आपको लगता है यह नहीं को सरफ जनल अवेरनेस पढ़ना है मुझे सरफ जीए चाहिए मुझे फाइनेशल अवेरनेस उसी में मिल जाए करेंट अफर उसमें मिल जाए स्टैटिक जीके उसमें मिल जाए कैप्सूल बैच उसमें मिल जाए सिंगल वारियर प्रो बैच है 1496 का मिलेगा 12 में वैलिटी आपको इसमें मिलेगी प्राइज एक तारिक से हाइक होने वाले तो कोशिश करना बिटा आज ही इन्रोल कराने की ओके कोड याद रखिए वाई 168 ओके बबाए ठेक के राद राद